हिंदू जागरण मंच ने ज़ाहिर की नाराज़गी। आरोपियों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग। उग्र आंदोलन की दी चेतावनी। खबर Madhya Pradesh के सीधी ज़िले से है, जहाँ थाना अमीलिया अंतर्गत ग्राम पहाड़ी में भगवा ध्वज कुचलने एवं फाड़ कर जलाने का मामला पहुँचा है। हिंदू जागरण मंच ने इस मामले में कड़ी कार्रवाई की मांग की है। बता दें कि विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी बीते 12 जनवरी को अमीलिया के रिपीट। बता दें कि विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी बीते 12 जनवरी को अमीलिया से सीधी के लिए भगवा यात्रा निकाली गई थी एवं अमीलिया से सीधी तक जगह जगह में भगवा झंडा भी लगाए गए थे और बैनर भी चस्पा किए गए थे, जहाँ ग्राम पहाड़ी में बीते तेरह जनवरी को सुबह के लगभग सात बजे के आसपास बाज़ार में लगे झंडे बैनर को फाड़ा गया एवं पैर से कुचला गया। इतना ही नहीं, उसके पश्चात आग में डालकर जलाया भी गया। मामले को लेकर हिंदू जागरण मंच ने अमीलिया थाने में मामला पंजीबद्ध करा दिया है एवं आरोपियों को कड़ी सजा की मांग की है। वहीं भगवा ध्वज जलाने एवं कुचलने से समूचे हिंदू जनमानस आक्रोश है, जबकि घटना को अंजाम देने वालों ने स्वीकार भी किया है कि मेरे द्वारा भगवा ध्वज जलाया गया और कुचला गया। साक्ष्य के तौर पर वीडियो उपलब्ध है। बहरहाल अमीलिया पुलिस मामला पंजीबद्ध कर लिया है। बहरहाल अमीलिया पुलिस ने मामला पंजीबद्ध कर लिया है।
हाँ। वो फाड़ डाले रहे था गला ने फोड़ डाले रहे। हाँ सही में हम करत रहे।
की की फाड़ी सी की की लग के फाड़ी सी?
देखे रहे। निम भगवत में आ रहे कर रहे हैं बोले ठीक है लेके।
झंडा की जलाई सी।
कौन वाला? झंडी।
हाँ।
लाला मार लाला।
कौन लाला? कहाँ रहा तो तुम्हारा लाल?
इकबाल हटवा।
नाम पूरा?
इकबाल।
इकबाल नाम है।
वो कहाँ गए हैं? कहाँ भाई?
आवत है बहन घरे है।
कहाँ गए हैं? क्या बजे आ जी ही?
अब आधा घंटा में ही।
खत्म हो गया ना भगवत यार।
का कहता हाँ हाँ।
ना हुई ना?
हाँ हाँ।
कल मेला है ना? मेला ना लागे।
लेकिन अमीलिया पुलिस के लिए यह एक चुनौती की बात है कि कितनी जल्द आरोपियों को सलाखों के पीछे डालेगी या सौहार्द बिगाड़ने वाले आरोपियों का ऐसा ही हौसला बुलंद होगा। TIME8 MADHYAPRADESH के लिए सिहावल से पुष्पेंद्र विश्वकर्मा की रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है, तो अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, शेयर और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।
हिंदू जागरण मंच ने ज़ाहिर की नाराज़गी। आरोपियों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग।
उग्र आंदोलन की दी चेतावनी। खबर Madhya Pradesh के सीधी ज़िले से है, जहाँ थाना अमीलिया अंतर्गत ग्राम पहाड़ी में भगवा ध्वज कुचलने एवं फाड़ कर जलाने का मामला पहुँचा है। हिंदू जागरण मंच ने इस मामले में कड़ी कार्रवाई की मांग की है। बता दें कि विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी बीते 12 जनवरी को अमीलिया के रिपीट। बता दें कि विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी बीते 12 जनवरी को अमीलिया से सीधी के लिए भगवा यात्रा निकाली गई थी एवं अमीलिया से सीधी तक जगह जगह में भगवा झंडा भी लगाए गए थे और बैनर भी चस्पा किए गए थे, जहाँ ग्राम पहाड़ी में बीते 13 जनवरी को सुबह के लगभग सात बजे के आसपास बाज़ार में लगे झंडे बैनर को फाड़ा गया एवं पैर से कुचला गया। इतना ही नहीं, उसके पश्चात आग में डालकर जलाया भी गया। मामले को लेकर हिंदू जागरण मंच ने अमीलिया थाने में मामला पंजीबद्ध करा दिया है एवं आरोपियों को कड़ी सजा की मांग की है। वहीं भगवा ध्वज जलाने एवं कुचलने से समूचे हिंदू जनमानस आक्रोश है, जबकि घटना को अंजाम देने वालों ने स्वीकार भी किया है कि मेरे द्वारा भगवा ध्वज जलाया गया और कुचला गया। साक्ष्य के तौर पर वीडियो उपलब्ध है। बहरहाल अमीलिया पुलिस मामला पंजीबद्ध कर लिया है। बहरहाल अमीलिया पुलिस ने मामला पंजीबद्ध कर लिया है।
हाँ।
वो फाड़ डाले रहे सगला ने फोड़ डाले रहे। हाँ सही में आराम करत रहे। देखे रहे।
की की फाड़ी से की की लग के फाड़ी से?
जिम भगवत में आ रहे उतर रहे बोले ठीक लेके
झंडा की जलाई से।
कौन वाला? झंडी।
हाँ।
लाला मार लाला।
कौन लाला? कहाँ रहा तो लाल?
इकबाल हटवा।
नाम पूरा?
इकबाल।
इकबाल नाम है।
वो कहाँ गए हैं? कहाँ भाई?
आवत है बहन घरे है।
कहाँ गए हैं? क्या बजे आ जी ही?
अब आधा घंटा में ही।
खत्म हो गया ना भगवत यार।
का कहता हाँ हाँ।
ना हुई ना?
हाँ हाँ।
कल मेला है ना? मेला ना लागे।
लेकिन अमीलिया पुलिस के लिए यह एक चुनौती की बात है कि कितनी जल्द आरोपियों को सलाखों के पीछे डालेगी या सौहार्द बिगाड़ने वाले आरोपियों का ऐसा ही हौसला बुलंद होगा। TIME8 MADHYAPRADESH के लिए सिहावल से पुष्पेंद्र विश्वकर्मा की रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है, तो अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, शेयर और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। हमें हमेशा इंतज़ार रहता है आपके कमेंट्स का।